Agnipath जो योजना है, हम नहीं समझते हैं कि ये एक सकारात्मक कदम है और इसको रोल बैक कर कर हम जो पक्की भर्तियाँ होती थी फौज के अंदर, उसको दोबारा चालू करने की बात रखेंगे और मैं समझता हूँ इस बात को हम अपने मैनिफेस्टो में भी पूर्ण तरह स्पष्ट तरीके से रखेंगे।
तो हम ये पक्की भर्ती दोबारा शुरू कराएँगे, देश की फौज पे जो गौरव था उसको दोबारा बनाएँगे और इन डेढ़ लाख नौजवानों को भी नियुक्ति फौज में दिलाएँगे।
नमस्कार, मैं रवीश कुमार। अग्निवीर योजना वापस होगी, मोदी सरकार ने नहीं कांग्रेस ने वादा किया है। अगर 2024 में केंद्र में कांग्रेस की सरकार बन गई तो अग्निवीर योजना वापस कर दी जाएगी और पुरानी व्यवस्था लागू होगी। कांग्रेस एक एक कर अपना मैनिफेस्टो जारी करती जा रही है। न्याय यात्रा के दौरान सबसे पहले देश भर में जाति की गणना और आरक्षण की सीमा 50 फीसदी से अधिक करने का वादा किया गया। उसके बाद दूसरा बड़ा वादा किया एमएसपी की लीगल गारंटी देने का और तीसरा वादा अब किया गया है अग्निवीर योजना समाप्त कर देने का।
कल ये परसों कहा गया कि हम डिफेंस एक्सपोर्ट से बहुत पैसा कमा रहे हैं। ये भी कहा गया कि हम आत्मनिर्भर हो रहे हैं, हम इंडिजिनस मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। अगर हमारे डिफेंस डिपार्टमेंट को इतनी आमदनी हो रही है और हम लोग इतने सक्षम हो रहे हैं, तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ये होगा कि हमारे जो शौर्यवीर सैनिक हैं उनके जीवन के लिए, उनकी भर्ती के लिए, उनकी नौकरी, पेंशन, परिवार की सुख सुविधाओं के लिए हम लोग संसाधन को ज़ाहिर करें। ये अग्निवीर जो बनने जा रहे हैं, इसका विरोध करने के लिए कांग्रेस पार्टी ने जब ये योजना लॉन्च हुई उसी समय से हम लोगों ने विरोध किया था, क्योंकि हमें लगा कि ये चार साल की नौकरी देने के बाद सिर्फ 25 प्रतिशत लोगों को स्थायी रूप से फौज में भर्ती किया जाएगा और बाकी 75 प्रतिशत लोगों को रिलीज कर दिया जाएगा। अब ये कहा जा रहा था कि 10 परसेंट की पैरामिलिट्री जो है, आर्म्ड फोर्सेस सीएपीएफ हैं, उसमें उनके लिए आरक्षण दिया गया है। लेकिन जो एक्स सर्विसेजमैन के लिए जो ऑलरेडी रिजर्वेशन है उसमें सिर्फ 2.49 परसेंट सरकारी पद भरे गए हैं। जो पूर्व सैनिकों के लिए पद आरक्षित हैं अब तक, उसमें सिर्फ 2.49 परसेंट पद भरे गए हैं। फिर कहा गया कि अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट्स अनाउंस करेंगी कि जो 75 परसेंट अग्निवीरों को हम छोड़ देंगे वो कहाँ अब्जॉर्ब होंगे। एक आध राज्य ने किया है, बाकी राज्यों ने किया नहीं। बेसिकली जो लोग चार साल की नौकरी के बाद <clears throat> एक कम उम्र में रिटायर हो जाएँगे, उनके भविष्य का कुछ पता नहीं, उनको पेंशन भी नहीं मिलेगी, उनको ग्रेचुटी जो 11 लाख रुपए की दी जा रही है, उसका भी जो आधा पैसा है उनकी तनख्वाह से कट रहा है। तो कहीं ना कहीं ये कॉस्ट कटिंग के चक्कर में हम लोग अपनी सेना की भर्ती की जो प्रक्रिया है उससे खिलवाड़ कर रहे हैं।
पहली पदयात्रा और इस बार की न्याय यात्रा में राहुल गांधी लगातार अग्निवीर योजना का विरोध कर रहे हैं। इस योजना के विरोध के बाद भी राहुल गांधी को कई राज्यों में युवाओं का साथ नहीं मिला या मिला भी तो कांग्रेस को इसके सहारे सत्ता नहीं मिली। तीन बड़े राज्यों में कांग्रेस हार गई। हार के बाद भी कांग्रेस ने इस मुद्दे को नहीं छोड़ा है।
चार साल में किया। तो आपको मालूम है कि अब हिंदुस्तान में दो तरीके के शहीद होंगे। एक सेना वाला जब शहीद होगा उसे शहीद का दर्जा दिया जाएगा, और दूसरा जो अग्निवीर होगा जब वो शहीद होगा उसको शहीद का दर्जा नहीं दिया जाएगा, उसकी लाश को परी कर दिया जाएगा और उसको भूल दिया जाएगा। अग्निवीर योजना में जो शहीद होगा उसको ना पेंशन मिलेगी, परिवार को ना पेंशन मिलेगी, ना मदद मिलेगी, कुछ नहीं। अग्निवीर कौन बनेगा मैं आपको बताता हूं। जाएँगे सब अंदर, चार साल बाद चार में से तीन को लात मार के बाहर भगा दिया जाएगा। कहा जाएगा तुम्हारी इस यहाँ कोई जरूरत नहीं है। और चार में से एक बंदा सेना में जाएगा। जो पैसा अग्निवीरों को मिलना चाहिए, सेना का बजट का पैसा, वो कहाँ जा रहा है? अदानी जी के जेब में जा रहा है।
इसके बाद भी अग्निवीर को लेकर राहुल गांधी का विरोध अपनी जगह से हिला नहीं। न्याय यात्रा के दौरान वे केवल पेपर लीक की बात नहीं कर रहे थे, बल्कि कम नौकरियों के रोजगार की भी बातें उठाते रहे और हर तरीके से ये सवाल करते रहे कि अग्निवीर युवाओं के लिए और देश की सेना के लिए अच्छा नहीं। राहुल गांधी की यात्रा राजस्थान में प्रवेश कर चुकी है, जहाँ से बड़ी संख्या में छात्र सेना की भर्ती की तैयारी करते हैं। राजस्थान से लगे हरियाणा में भी सेना में भर्ती होने का ट्रेंड है, इसलिए आज कांग्रेस मुख्यालय में राजस्थान से सचिन पायलट और हरियाणा से दीपेंद्र हुड्डा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए। कांग्रेस शुरू से ही इस योजना को वापस लेने और पक्की भर्ती का समर्थन करती रही है। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि अग्निवीर योजना की मांग तो युवाओं ने नहीं की, न देश में किसी और संस्था ने।
उन्होंने यह भी कहा कि जब से अग्निवीर योजना शुरू हुई है, हरियाणा में भर्तियाँ कम हो गई हैं।
और बहुत से ऐसे प्रदेश, जैसे हरियाणा प्रदेश, हमारे प्रदेश में नौजवानों के दिलों में जज्बा, देशभक्ति का जज्बा, देश के लिए सर्वोच्च निछावर करने का जज्बा। सुबह उठ के कड़ी परिश्रम, मेहनत, प्रैक्टिस, दंड बैठक, रेस अपने गाँव में, अपने शहर कस्बे में जो नौजवान लगाता था कि देश के तिरंगे में लिपट के अगर मेरी, मेरा शरीर कभी शहीद होके अगर वापस आए तो वो मेरे लिए गौरव का विषय होगा। उस देश में, उस प्रदेश, हरियाणा जैसे प्रदेश में जहाँ हर साल आज़ादी के बाद से उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस तक साढ़े पाँच हज़ार की हमारी पक्की भर्ती होती थी, आज वो पिछले वर्ष केवल नौ सौ चौसठ अग्निवीर लिए गए, जिसमें से 722 वापस आ जाएँगे, केवल 210 के करीब पक्के किए जाएँगे। कहाँ साढ़े पाँच हजार की पक्की भर्ती है जैसा हरियाणा जैसे प्रदेश में, और कहाँ केवल 210 की पक्की भर्ती प्रतिवर्ष। ये कितना, मैं समझता हूँ कि जहाँ हमारा नौजवान देश की देश की सीमाओं पे जाकर अपनी जान हथेली पे रख के देश का सुरक्षा करता था, आज वो डंकी के रास्ते दूसरे देशों की सीमाओं पे गैर कानूनी इलीगल इमिग्रेशन के माध्यम से उन सीमाओं के अंदर जाकर वहाँ पे मजदूरी करने के लिए मजबूर हो रहा है। देश में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी हो गई हरियाणा में, कहीं अपराध की बात आ रही है, तो स्थिति है। तो आज नौजवान की रुचि कम हुई, कोचिंग सेंटर बंद हो गए। हरियाणा, राजस्थान, उत्तराखंड, हिमाचल जैसे प्रदेशों में कोचिंग सेंटर जो फौज के होते थे, बड़े-बड़े कोचिंग सेंटर बंद हो गए। तो रुचि कम हुई नौजवान की, उसके लिए कौन जिम्मेदार है?
तो इस तरह अग्निवीर योजना की वापसी के ऐलान के लिए कांग्रेस ने अपने दो बड़े नेताओं को प्रेस कॉन्फ्रेंस में भेजा, मगर सचिन पायलट और दीपेंद्र हुड्डा को यह भी पता करना चाहिए कि उनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कितने चैनलों पर लाइव दिखाया गया। अगर दोनों नेताओं ने कांग्रेस छोड़ने को लेकर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की होती तो सारे चैनलों पर उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस लाइव चल रही होती, इन दोनों पर घंटों बहस होती और सभी बहस में दोनों कांग्रेस के बहुत बड़े नेता बताए जाते। दोनों अपने अपने क्षेत्र में प्रभावशाली नेता तो हैं, मगर जब वे एक जरूरी मुद्दे पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो क्या यही गोदी मीडिया उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाने के लिए उन्हें नेता भी समझता है? दिसंबर के मध्य में खबर आती है कि पूर्व सेनाध्यक्ष एम एम नरवणे की किताब फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी में अग्निवीर को लेकर कई राज खोल दिए गए हैं। उसमें उन्होंने लिखा था कि सेना नहीं चाहती थी कि चार साल के बाद अग्निवीर हटा दिए जाएँ, बल्कि नरवणे लिखते हैं कि सेना का तो सुझाव था कि चार साल के बाद पचहत्तर फीसदी अग्निवीर सेना में रख लिए जाएँ, मगर इसे बदल दिया गया। चार साल के बाद केवल 25 प्रतिशत अग्निवीर ही सेना में रखे जाएँ, ये फैसला हो गया।
जैसे ही यह राज बाहर आया कि यह योजना कहीं और से थोपी गई थी, सेना को पता नहीं था, इस किताब के प्रकाशन पर रोक लग गई। दिसंबर के आखिरी सप्ताह में खबर आती है कि पूर्व सेनाध्यक्ष को अपनी किताब छापने से पहले सरकार की अनुमति लेनी होगी। उस समय इस किताब की प्री बुकिंग चालू हो गई थी। तारीख का ऐलान हो गया था कि 15 जनवरी को इसका लोकार्पण होगा, मगर अब तो पुस्तक मेला भी आकर जा चुका है, इस किताब का कहीं अता पता नहीं। पूर्व सेनाध्यक्ष भी इसे लेकर नहीं बोल रहे हैं कि उनकी किताब नहीं छप रही है और क्या स्टेटस है। जनवरी में खबर आई कि अमेजॉन ने पुराने ऑर्डर कैंसिल कर किताब के डिलीवर होने की नई तारीख दी है। अब यह किताब 30 अप्रैल को डिलीवर होगी। वायर ने रिपोर्ट छापी थी कि किताब रक्षा मंत्रालय और विदेश मंत्रालय से मंजूरी का इंतजार कर रही है। पूर्व सेनाध्यक्ष की किताब को कब मंजूरी मिलेगी किसी को पता नहीं। दीपेंद्र हुड्डा ने सवाल किया है कि इस योजना को लाने का आइडिया किसका था।
ना किसी राजनीतिक दल ने मांग करी। मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, ना घोषणा पत्र में था किसी राजनीतिक दल के, ना इतने वर्षों में मांग आई कि देश की फौज की चयन प्रक्रिया बदली जाए। जिस फौज पे हमें गर्व था, जिस फौज ने बार बार दुश्मन को का शीश झुकाने का काम किया था, हमेशा हमारे झंडे तिरंगे को ऊँचा रखने का काम किया था, उसकी भर्ती प्रक्रिया बदली जाए। हम सरकार से पूछना चाहते हैं, ये ऐसा फैसला आपने क्यों लिया? और इस फैसले के अब दुष्परिणाम देश के सामने आने लगे। पहला दुष्परिणाम, जैसा कि हमने आपत्ति इस पे करी कि चार साल के बाद बिना पेंशन घर वापस आ जाएगा, तो कहाँ जाएगा? जिस पर कैलाश विजयवर्गीय जी का बयान आया कि ऐसे नौजवानों को भाजपा कार्यालय के द्वार पे चौकीदार की हम नौकरी देंगे। मैं बता देना चाहता हूँ भारतीय जनता पार्टी वालों को, ये देशभक्ति का भाव, आप देश की फौज पे राजनीति करना चाहते हैं, लेकिन देश की फौज में जो नौजवान जाता है जिस देशभक्ति के भाव से, वो आपके कार्यालय के बाहर चार साल के बाद आकर चौकीदार के भाव बनने के भाव से नहीं वो जाता, वो देश के लिए सर्वोच्च निछावर करने की बात का अपने मन में सोच के जाता है।
अब सवाल उठता है कि क्या सेना की भर्ती के लिए तैयारी करने वाले देश भर के लाखों छात्र सिर्फ एक घोषणा से मोदी के प्रति अपनी निष्ठा बदल लेंगे? अगर इसका जरा भी डर होगा तो बीजेपी भी तुरंत वादा कर देगी कि वह अग्निवीर वापस ले लेगी। लेकिन हिमाचल चुनाव में हार के बाद भी बीजेपी ने ऐसा नहीं किया। जून 2022 में इस योजना की मंजूरी के बाद से जितने भी चुनाव गुजरे हैं, बीजेपी इसे लेकर जरा भी परेशान नजर नहीं आई। चुनावी नतीजे भी उसी के पक्ष में ज्यादातर राज्यों में गए हैं। ये सारी बातें ठीक हैं कि युवा सेना की भर्ती के लिए दिन रात तैयारी करते हैं, चाहते हैं कि सुरक्षित और पक्की नौकरी मिले, पेंशन हो और शहीद होने पर सम्मान मिले। लेकिन इसके बाद भी यह समझ लेना कि वे इसी आधार पर वोट देने जाएंगे कांग्रेस को, थोड़ी जल्दबाजी होगी। एक ऐसे समय में जब प्रधानमंत्री मोदी विरासत के नाम पर केवल मंदिरों के दर्शन कर रहे हैं, उनके आसपास विकास को विरासत के विकास का नाम दे रहे हैं, हर समय एक अवतार की मुद्रा में दिखाए जा रहे हैं। अगर युवाओं के इन मुद्दों का असर उन पर होता तो वे युवाओं के बीच जाते, मंदिरों में कम जाते। उनकी गतिविधियों को देखकर लगता है कि वे मंदिरों के जरिए युवाओं से लेकर जनता के दिलों तक पहुंच रहे हैं। क्या राहुल गांधी नौकरी और भर्ती के सवाल उठाकर जनता के दिलों तक पहुंच पाएंगे, खासकर युवाओं के? हम ये बात इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि राहुल गांधी ने इस मुद्दे को लगातार उठाया है। उनके YouTube channel पर भी इससे संबंधित युवाओं से बातचीत के कई वीडियो हैं। एक वीडियो है जिसे 30 दिसंबर 2023 को पोस्ट किया गया है। चंपारण से पदयात्रा कर नौजवान उनके घर आए, उनसे मुलाकात की। इन नौजवानों ने राहुल गांधी को बताया कि वे सेना की भर्ती की परीक्षा पास कर चुके थे, नियुक्ति पत्र का इंतजार कर रहे थे, लेकिन तभी अग्निवीर योजना थोप दी गई, पुरानी भर्तियां बंद कर दी गईं।
जो सर हमें डिले का जो नोटिस मिला था लास्ट टाइम, तो वो मिला था थर्टी फर्स्ट मई ट्वेंटी ट्वेंटी टू और चौदह जून को सर ये लेके आ गए थे। पंद्रह दिन बाद सर Agnipath आ गया था, उसमें सर कैंसिल कर दिया। ऐसी बात नहीं।
मतलब उनको पहले से मालूम था।
जी सर।
सर नोटिस में ये बोला जाता था कि अब ये डिले है कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस की वजह से, जल्दी होगी भर्ती पूरी।
हम्म।
कभी हमें ये नहीं बोला कि आपकी भर्ती कैंसिल कर दी जाएगी।
और ये आपकी चिट्ठियां हैं,
जी सर।
जी सर।
चिट्ठियां चिट्ठियां हैं, दिखाओ जरा।
ये sir
ये ये वाली है, ये
sir ये notice है, ये फोटो देना।
sir one sir one year तक सर यही अपडेट आता रहा हमारे पास।
सर ये राजनाथ सिंह जी का लेटर है जो उन्होंने हमको दिया था, और ये सर बच्चों का डेलीगेशन गया था राजनाथ सिंह जी से मिलने, उसका फोटो है।
टेन जुलाई को सर हमारी ज्वाइनिंग लेटर आ जानी थी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में।
ये सिलेक्टेड लड़के हैं।
यस सर। सर ये मेडिकल के बाद जो फिट और अनफिट के लिस्ट, लिस्ट, लिस्ट
सर ये बहुत लंबी लिस्ट है, अड़तालीस सौ के आसपास इसमें बच्चे हैं।
वही लड़के जा रहे हैं जो, जो मजबूर, मजबूर है, घर के, जिसको ये है कि थोड़ा बहुत पैसा जो मिलेगा उससे हमारे घर की थोड़ी हालत सुधर जाएगी।
मजबूर।
मैंने ट्वेल्थ पास किया और उसके बाद से ही ये प्रोसीजर चालू किया और अब आके लास्ट में यही था ऑप्शन, यही बचा था, अब ये भी टूट गया।
अब बस कोई इच्छा ही नहीं होती जीने की। है कि शायद हमारा ये प्रोसेस पूरा हो जाए और हमें ये मौका मिल जाए, बाकी कुछ नहीं बचा है।
सर आर्मी के अलावा दूसरा कुछ सोचा ही नहीं था सर हम लोगों ने। सर दिन रात एक करके मेहनत किया सर। आठ साल मेहनत किया हूँ तब जाकर सर दौड़ मेडिकल क्लियर हुआ है सर। सर हमें ज़िंदा लाश बना दिया गया है सर। इससे बड़ी हो तो कहीं खड़ा करके गोली मार दी जाए।
Sir sixty three suicide.
क्या आप जानते हैं कि इस वीडियो को कितने व्यूज़ मिले हैं? इस एक वीडियो को 10 लाख से कम व्यूज़ मिले हैं, जबकि सेना की भर्ती की परीक्षा 50 लाख से अधिक नौजवान देते हैं, तब भी इसका व्यूज़ 10 लाख नहीं है। इसके बाद भी राहुल गांधी ने इस मुद्दे पर सुनना और बोलना कभी बंद नहीं किया। असम में भी उन्होंने भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान अग्निवीर को लेकर युवाओं से बात की, युवाओं ने उनसे मुलाकात की। इस वीडियो को राहुल गांधी ने अपने चैनल पर 24 जनवरी के दिन पोस्ट किया है। इसका थंबनेल है अग्निवीर का अन्याय, पेंडिंग भर्ती, पेंडिंग न्याय। क्या आप जानते हैं कि इस वीडियो को कितने व्यूज मिले हैं? पचहत्तर हजार से भी कम व्यूज मिले हैं, जबकि किसी भी भर्ती में युवाओं के शामिल होने की संख्या 10 लाख से ही शुरू होती है, लेकिन तब भी उनके ही मुद्दे पर राहुल गांधी के वीडियो को कितने कम व्यूज मिले हैं। हम अग्निवीर और उस पर राहुल गांधी के वीडियोस पर मिले व्यूज की बात क्यों कर रहे हैं? अगर यह मुद्दा युवाओं का सबसे बड़ा मुद्दा होता तो क्या इस वीडियो को ज्यादा नहीं देखा जाना चाहिए था? मीडिया में तो राहुल गांधी की ऐसी बातचीत टीवी चैनलों पर यूँ ही नहीं दिखाई जाती, ना अखबारों में छपती है। लेकिन जो युवा पीड़ित हैं, क्या वे भी नहीं देखते जो इंटरनेट पर लंबा समय बिता रहे हैं, जिनके बारे में राहुल गांधी अपनी सभाओं में कह रहे हैं कि आप सात घंटा आठ घंटा मोबाइल फोन पर बिताते हैं। इसका मतलब है आप देश की जरूरी मुद्दों से, सवालों से दूर हो रहे हैं। इसके बाद भी क्या युवाओं को उनके अपने ही मुद्दों में दिलचस्पी नहीं है? यह तीसरा वीडियो भी हमें राहुल गांधी के चैनल पर मिला है। इसे 31 जनवरी को पोस्ट किया गया। इस वीडियो को ढाई लाख व्यूज मिले हैं। इसमें भी राहुल गांधी युवाओं के साथ अग्निवीर को लेकर बात कर रहे हैं। सवाल यह है कि जो नेता जनता के इस सबसे बड़े मुद्दे पर लगातार बात कर रहा है, क्या जनता उसे सुन भी रही है? खासकर वो जनता जो इससे सीधे तौर पर प्रभावित है। हमारे कहने का कहीं से यह मतलब नहीं कि राहुल गांधी को यह मुद्दा नहीं उठाना चाहिए, बल्कि यह बताना है कि इस मुद्दे के बाद भी उन्हें हार मिल रही है, युवाओं ने उन्हें हाथों हाथ नहीं लिया, लेकिन इसके बाद भी राहुल गांधी ने यह मुद्दा नहीं छोड़ा। राजनीति में लगातार हारते रहने के बाद भी अपनी सोच, अपने मुद्दों में यकीन बनाए रखना बहुत बड़ी बात होती है, जोखिम की बात होती है।
राहुल गांधी ने यह बात बार बार साबित की है कि वे केवल जीतने के लिए मुद्दे नहीं उठाते और हार जाने के बाद मुद्दों का त्याग नहीं कर देते, बल्कि उन्होंने दिखाया है कि हार जाने के बाद भी वे मुद्दों को नहीं छोड़ते। अब तो कांग्रेस ने अग्निवीर योजना को वापस लेने का ऐलान कर दिया है। यूट्यूब पर वीडियो को व्यूज मिलना राजनीति का पैमाना बिल्कुल नहीं है, तब भी नहीं जब बहुत व्यूज मिल सकते थे। लेकिन इससे पता चलता है कि जिन युवाओं की बात राहुल गांधी लगातार कर रहे हैं, वे युवा कहां हैं, किस तरफ हैं। राहुल गांधी को उनकी तरफ पहुंचने में शायद बहुत लंबा वक्त लगेगा।
के लिए जो लोग चार साल की नौकरी के बाद <clears throat> एक कम उम्र में रिटायर हो जाएँगे, उनके भविष्य का कुछ पता नहीं, उनको पेंशन भी नहीं मिलेगी, उनको ग्रेचुटी जो ग्यारह लाख रुपए की दी जा रही है उसका भी जो आधा पैसा है उनकी तनख्वाह से कट रहा है। तो कहीं ना कहीं ये कॉस्ट कटिंग के चक्कर में हम लोग अपनी सेना की भर्ती की जो प्रक्रिया है उसे खिलवाड़ कर रहे हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है जिसके बारे में आपको दीपेंद्र जी बताएँगे, जो राज्य ऐसे हैं जहां सबसे ज्यादा भर्तियां होती हैं, जहां लोग बहुत चाव से, शौक से और एक मातृभूमि की रक्षा करने की भावना से सालों तक प्रशिक्षण करते हैं, तैयारियां करते हैं और एक गांव में माहौल होता है कि हम फौज की भर्ती की तैयारी कर रहे हैं। ऐसे लगभग पौने दो लाख लोग हैं जिनको आपने भर्ती दी लेकिन ज्वाइन नहीं कराया। उन्होंने बहुत लंबे समय से वो धरना देने अपनी मांग को रख रहे हैं। हम लोग कहना चाहते हैं कि अगर ये भारत सरकार <clears throat> जी ट्वेंटी पे चार हजार एक सौ करोड़ रुपए खर्च कर सकती है, प्रधानमंत्री के हवाई जहाज के लिए आठ हजार चार सौ करोड़ खर्च कर सकती है, सेंट्रल विस्ता प्रोजेक्ट के लिए बीस हजार करोड़ खर्च कर सकती है और इस पर सरकारें इश्तिहार के लिए, सरकारी इश्तिहारों के लिए साढ़े छह हजार करोड़ खर्च कर सकते हैं। तो मैं मानता हूं कि हम लोग सिर्फ पैसा बचाने के लिए अपनी भर्ती की पूरी प्रक्रिया से खिलवाड़ करें, ये भविष्य के लिए, हमारी आंतरिक सुरक्षा के लिए, हमारे भारत की इंटेग्रिटी सिक्योरिटी के लिए कहीं ना कहीं चैलेंज बन सकता है।
अच्छा है कि कांग्रेस जनता के मुद्दों के साथ खड़ी है, वो मंदिर मंदिर जाकर जनता तक पहुंचने का प्रयास नहीं कर रही। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने आज राष्ट्रपति को पत्र लिखा है कि भारत सरकार के एक फैसले के कारण दो लाख लड़के और लड़कियों का भविष्य अधर में लटक गया है। इन सभी का 2019 से 2022 के दौरान भारतीय सेना के लिए चयन हुआ था। इन्हें सूचित भी किया गया कि सेना में लिए जाएंगे। 31 मई 2022 तक वे इस भरोसे में रहे कि उनकी भर्ती होगी, नियुक्ति पत्र मिलेगा, भर्ती के लिए बुलावा आएगा। मगर उस दिन भारत सरकार ने पुरानी भर्ती की प्रक्रिया समाप्त कर दी और अग्निवीर योजना शुरू कर दी।
खड़गे ने लिखा है कि इस नौकरी के लिए युवाओं ने वर्षों मेहनत की है। 50 लाख नौजवानों ने आवेदन भरे थे और इन सभी ने ढाई सौ रुपए दिए थे। उनसे 125 करोड़ रुपए वसूले गए जो वापस नहीं किए गए। इस कारण इन युवाओं की खुशी छिन गई है। कई युवाओं ने अपनी जिंदगी भी खत्म कर ली। मैं आपसे अपील करता हूं कि इनके साथ न्याय करें। दो लाख नौजवानों के सेना में भर्ती होने की संभावना हमेशा के लिए समाप्त हो गई। क्या बीजेपी के सांसदों को इन नौजवानों की आवाज नहीं उठानी चाहिए थी? क्या गोदी मीडिया को इनकी बात लगातार नहीं करनी चाहिए थी? कोई इस मुद्दे पर नहीं बोल रहा है, फिर भी कांग्रेस बोल रही है। कांग्रेस के अध्यक्ष राष्ट्रपति को पत्र लिख रहे हैं, यह जानते हुए भी कि उन्हें वोट नहीं मिलने वाला है। अग्निवीर योजना की आलोचना बीजेपी के समर्थक सैनिक अधिकारियों ने भी की थी, मगर अब विरोध की आवाज सुनाई नहीं देती। क्या इन सभी बड़े वादों के सहारे कांग्रेस 2024 की चुनावी सभाओं में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी बीजेपी को टक्कर दे पाएगी? अभी तक कांग्रेस के दोनों गारंटी, आरक्षण की सीमा बढ़ाने, जाति की गणना करने और एमएसपी की गारंटी देने के वादे पर बीजेपी ने कोई संज्ञान नहीं लिया है। शायद वह इन वादों से बिल्कुल परेशान नहीं लगती है।
कुछ फर्क नहीं पड़ता, कुछ फर्क नहीं पड़ता। आप में कुछ दम नहीं है, आप में कुछ दम नहीं है। बोलो जितना बोलना है, कुछ नहीं होगा। अरे भाई सुन लो, समझ लो, समझ लो, समझ लो, आपके दिमाग में बात बैठ नहीं रही है। आप जितना चिल्लाना चाहते हो चिल्ला लो, जितना आप कहना चाहते हो अग्निवीर नहीं होगा चिल्ला लो, कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला। आप में दम नहीं है, आप में दम नहीं है। अग्निवीर होगा, अग्निवीर होगा। क्यों? क्योंकि अदानी चाहता है इसलिए अग्निवीर होगा, मोदी चाहता है इसलिए अग्निवीर होगा। कैसे वो क्या दम नहीं है आप में? कैसे नहीं होने देखो, हो रहा है। आप चिल्लाते हो और कुछ नहीं करते, दम नहीं है आप में। तिहत्तर परसेंट में दम नहीं है। सुलह रख, मैं बताऊंगा आपको रास्ता, मैं रास्ता बताऊंगा, मगर दम नहीं है तुम लोगों में। तुम लोग, तुम लोग सोए हुए लोग हो। मैं खुल के तुम्हारे सामने बोल रहा हूं, तुम लोग सो गए हो। तिहत्तर परसेंट हिंदुस्तान का जो बब्बर शेर है, जो इस देश को चलाता है, जो इस देश को आगे ले जाता है, वो सो गया है, डर गया है। यह देश की सच्चाई है। आप कहो जितना कहना है, अग्निवीर नहीं होगा, अग्निवीर नहीं होगा, नहीं होगा। तिहत्तर परसेंट में दम नहीं है। होगा, कैसे नहीं होगा?
अदानी ने डिसाइड किया होगा होगा। नरेंद्र मोदी ने डिसाइड किया होगा होगा। नब्बे ब्यूरोक्रेट्स ने डिसाइड किया है, होगा होगा। दम नहीं है तुम में।
अच्छी बात है कि राहुल गांधी युवाओं को जगाने का भरसक प्रयास कर रहे हैं। कोशिश करने में कोई बुराई नहीं है। प्रधानमंत्री मोदी ने सितंबर 2013 की सभा में वन रैंक वन पेंशन का वादा किया था, लेकिन आज सेना में दो तरह के सैनिक हो गए हैं, एक पूर्ण सैनिक और एक अग्निवीर। पुराने सिस्टम से भर्ती सैनिकों को पेंशन मिलेगी, नए सिस्टम से भर्ती अग्निवीरों को पेंशन नहीं मिलेगी। उन्हें इसी से संतोष करना पड़ेगा कि उनके प्रधानमंत्री नियमित रूप से मंदिरों में जाते हैं, मंदिर को विरासत समझते हैं, मंदिरों के कैंपस में एलईडी स्क्रीन लगवा देते हैं, सेल्फी पॉइंट बनवा देते हैं, वहां सुविधाओं का विस्तार कर देते हैं। इससे युवाओं को और उनके परिवारों को जो हिंदू सुख मिल रहा है, वो सुख उन्हें नौकरी और पेंशन से कभी नहीं मिल सकता। फिर राहुल गांधी को क्या युवाओं के मुद्दे छोड़ देने चाहिए? बिल्कुल ही नहीं। विपक्ष को हमेशा जनता के दुख की बात करनी चाहिए। युवाओं को हिंदू सुख में डूबा देखकर उनकी बेरोजगारी और रोजगार के सवाल पर चुप हो जाने वाला विपक्ष का नेता हो ही नहीं सकता है। नमस्कार, मैं रवीश कुमार।